नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री kalyan singh के निधन के बाद तीन दिन का राजकीय शोक घोषित किया गया है। वहीं यूपी सरकार ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि राज्य के पांच जिलों की एक एक सड़क का नाम यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री kalyan singh के नाम पर रखा जाएगा। वहीं राज्य के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि राम मंदिर की तरफ जाने वाली सड़क का नाम kalyan singh के नाम पर रखा जाएगा। बता दें कि लखनऊ, प्रयागराज, अलीगढ़, बुलंदशहर में एक एक सड़क का नाम पूर्व मुख्यमंत्री के नाम पर होगा। दरअसल राम मंदिर आंदोलन में kalyan singh का योगदान सार्वजनिक रहा है। वहीं कई बार राम मंदिर के पक्ष में वे बोलते भी दिखे। ऐसे में उनके योगदान को देखते हुए सरकार द्वारा यह फैसला लिया गया है। बता दें कि राम मंदिर का मुद्दा ही वह कारण था जिसके कारण उन्होंने अपनी मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़ दी थी। इस कारण उनके इस त्याग को भी हमेशा समय-समय पर सराहा जाता रहा है। ऐसे में उनके योगदान को देखते हुए राज्य सरकार द्वारा ये फैसला लिया गया है। बता दें कि 9 सितंबर उन्नीस सौ बानवे में अयोध्या में जब बाबरी मस्जिद के ढांचे को कार सेवकों द्वारा ध्वस्त कर दिया गया था, उस दौरान राज्य के तत्कालीन मुख्यमंत्री kalyan singh अपने आवास पर मौजूद थे। इस दौरान उन्होंने सार्वजनिक रूप से बाबरी विध्वंस की जिम्मेदारी लेते हुए सीएम पद से इस्तीफा दे दिया था। बता दें कि सीएम पद से इस्तीफा देना उनके जीवन के सबसे अहम फैसलों में से एक माना गया है। लिहाजा kalyan singh द्वारा अधिकारियों को यह आदेश भी दिया गया था कि अयोध्या में कार सेवकों पर गोली न चलाया जाए। हालांकि kalyan singh के इस्तीफे के बाद राज्य में सियासी भूचाल की स्थिति आ गई थी। जब तक इस मामले पर चर्चा हो पाती या कोई समाधान निकल पाता, इससे पहले kalyan singh राज्य भवन पहुंच गए और उन्होंने मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया था। यही कारण है कि हिंदुत्व के बड़े चेहरों में kalyan singh का नाम भी टॉप की सूची में आता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।